सब्सक्राइब नाव एंड प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट हेलो गाइस वेलकम टू आई यूटूब चैनल डेजिटिल क्रंच यह हमारे कोर्स का लेक्चर नंबर वन है इंट्रोडक्शन इसमें हम लोग जानेंगे कि आप लोग को क्या सिखने मिलेगा कोर्स के इंपोर्टेंस क्या है लेकिन ये कोर्स की दो इंपोर्टेंट बाते बताना चाहता हूँ परले इंपोर्टेंट बात यह है आप लोग को जो भी ये कोर्स से सिखने मिलेगा कोई भी गलत काम के लिए यूज नहीं करेगा जो भी आपको ये कोर्स से knowledge मिलेगा अच्छे कामों के लिए ही use करोगे और केवल educational purpose के लिए ही use करोगे आप लोग इसका use विल्कुल भी गलत कामों के लिए नहीं करोगे अगरी दूसरी important चीज यह है कि आप लोग ये कोर्स से इतने काबिल हो जाओगे कि अपने ही android mobile से घर बेट के दुनिया में कहीं भी किसी का भी android mobile hack कर सकते हो JC की camera, microphone, xe trunk, cct camera, instagram account, snapchat account, computer system और उसका location track कैसे करते हैं और भी बहुत सारे चीज़े अपने ही mobile से access कर पाओगे इतने काबिल मैं आपको मना दूँगा ये कोर्स से ये कोर्स को starting से अनी तक देखना सब basic से advanced level तक बताऊंगा बहुत सारे important चीज़े आप लोग सीखोगे future में आप अगर ये field में कुछ करना चाते हो तो ये कोर्स आपको बहुत काम आएगा चलो आप भी जान लेते हैं कि हम लोग ये कोर्स को कैसे सीखेंगने वाले है अपने ही Android Mobile से जैसे कि आप लोग को पता है कि ये कोर्स पूरा का पूरा Android Mobile बेस्ट है तो मैं आप लोग को Android Mobile से full advanced level की hacking कैसे कर सकते है आज करके hackers PC, laptop का यूज करके hacking करते है उनके system में जो operating system होता है वो Linux होता है जादा करके hackers लोग के system में जो operating system होता है वो Linux ही होता है विकास Linux operating system काफी safe माना जाता है तो उसी प्रकार हम अपने Android Mobile में एक Linux environment को install करेंगे तो वो हम install करेंगे अपने Android Mobile में आप का नाम Termox है यह application प्ले स्टोर में अवलेबल है हाउ टू इंस्टोल एन इंस्टोलेशन पार्ट हम सकेंड पार्ट में देखेंगे तो अभी के लिए जानते है हम Android Mobile से hacking कैसे करेंगे जो hackers होते है उनके operating system में तर्मिनल होता है ब्लैक कलर का और उस तर्मिनल में उनके पास पेले से भूट सारे install tools होते है और उस tool का use करके hacking करते है और guys इस प्रकार हमारे Android Mobile में application होते है वैसे ही Linux में भी tools होते है Android applications के तरह और सब tools हम hacking के लिए यूज़ करेंगे और यह सब tools बहुत advanced होते है क्योंकि यह hackers द्वारा बनाए जाते है तो चलो guys यही खतम करते है We will meet in second part of video तब ते के लिए ठाटा बाई बाई